अगर सीखना चाहते हो पब्लिक स्पीकिंग स्किल तो सबसे पहले डेवलप करनी होगी एक मजबूत विल, और जब डेवलप हो जाएगी मजबूत विल तो बहुत आसान होगा सीखना पब्लिक स्पीकिंग स्किल। ये वो टेक्निक है जिसका इस्तेमाल मैंने आपको इस बात को समझाने के लिए किया है। तो सबसे पहला जो लेसन है वो यही है कि rhyming technique to grab attention of the audience. Audience के अटेंशन को ग्रैब करने के लिए राइमिंग का इस्तेमाल करो, क्योंकि बचपन से ही हम लोग पोएम सुनते आए हैं और पोएम सुनने की वजह से वो चीज़ हमारे माइंड में, हमारे सबकॉन्शियस माइंड में एक बात स्टोर हो गई है कि जो भी बात हम पोएम के माध्यम से सुनेंगे वो बहुत जल्दी हमारे ब्रेन में स्टोर हो जाएगी। और स्पीकर और पॉलिटिशियन इस टेक्निक का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। आइए मैं इस बात को कुछ एग्जाम्पल्स के रूप में समझाता हूं। जैसे बचपन से ही हमने सुना है कि अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, अस्सी नब्बे पूरे सौ, twinkle twinkle little star how I wonder what you are. और आज पॉलिटिशियंस भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जैसे अब की बार मोदी सरकार, पांच साल केजरीवाल। और कई बार मैं भी अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में, वर्कशॉप्स में, सेमिनार्स में इस टेक्निक का कई बार इस्तेमाल करता हूं। जैसे जीवन पथ पर हमको है आगे बढ़ते जाना और डिजिटल मार्केटिंग सीख कर बिजनेस खूब बढ़ाना। And the second technique to become a great speaker, that is do the action and get the reaction. क्या? Do the action and get the reaction. आज इस लाइव रिकॉर्डिंग को ना हमारे ऑफिस के भी बहुत सारे लोग देख रहे हैं। देखो मैं ये टेक्निक प्रैक्टिकल आपको करके दिखाता हूं। भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय, जोर से बोलो जय। यहां आप समझिए कि ह्यूमन साइकोलॉजी कैसे काम करती है। मैंने कहा भारत माता की, उन्होंने कहा जय, लेकिन जैसे ही मैंने कहा जोर से बोलो, उन्होंने कहा जय माता दी। मेरा कहने का मतलब था कि भारत माता की जब आपने जय बोला तो जय आपको जोर से बोलना था, लेकिन हमारी मेमोरी में ना एक चीज स्टोर है, जोर से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी, मिलकर बोलो जय माता दी। ये टेक्निक हमें बताती है कि जैसी स्टोरी हमारे माइंड में फीड होती है, जो बातें हमारी मेमोरी में होती हैं वही एकदम से रिएक्ट करती हैं। इसीलिए do the action get the reaction. और जब आप एक्शन करके रिएक्शन लेंगे तो लोगों की अटेंशन आपके साथ जुड़ जाएगी और वो आप उनका सबकॉन्शियस माइंड आपके साथ होगा। ये best technique as a speaker हम सभी इस्तेमाल करते हैं। And the next technique to become a great speaker, that is use the power of abbreviation. और एब्रीविएशन कैसे काम करता है? क्योंकि जब हम स्कूल में पढ़ते थे ना तो वहां भी टीचर्स हमें बहुत सारी चीजों को सिखाने के लिए एब्रीविएशन का यूज करते थे। जैसे लाला आम लाया कच्चे कच्चे आम। अब ये क्या है? Sine theta cos theta tan theta, आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा, नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा होगा, फाइन। इसी तरह से अपनी शॉर्ट कीज बनाकर तैयार करो ताकि लोग आपकी शॉर्ट की के हिसाब से तुरंत चीज़ों को याद कर लें। जैसे हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम इसका बहुत इस्तेमाल करते हैं, R O P E rope, result oriented program for everyone.
एक एग्जांपल और बताता हूं, हम एब्रीविएशन का यूज कैसे करते हैं। हमने कहा कि आज मैं आपको बताऊंगा थ्री डी टेक्निक, और थ्री डी मतलब, क्योंकि थ्री डी का मतलब लोग समझ जाते हैं कि विजुअलाइजेशन है, पिक्चर के रूप में हम बात कर रहे हैं, और three D stands for D, D and D, dream, desire, destiny. जैसे आपके ड्रीम होंगे वैसी आपकी डिजायर होगी, और जैसी आपकी डिजायर होगी वैसे पाथ पर आप चलेंगे और वैसी डेस्टिनी तक पहुंचेंगे। हम इस तरह की टेक्निक का जब इस्तेमाल करते हैं ना, एब्रीविएशंस का यूज करते हैं, तो लोग उन एब्रीविएशन वाले वर्ड्स को अच्छे से याद कर लेते हैं और आपकी स्पीच उनके मन में छप जाती है जैसा आप उनको समझाना चाहते हैं। और कई बार सेल्स के ट्रेनिंग प्रोग्राम में जब हम टीम को ट्रेन करते हैं तो उनको बोलते हैं फाइव सी को आपको फॉलो करना है। ये फाइव सी क्या है? Call, connect, communicate, convince and close the deal. तो ये टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि लोग बात को याद करने के लिए ना आपकी एब्रीविएशन को याद रखेंगे, आपकी शॉर्ट कीज को याद रखेंगे कि आपने किस वर्ड से क्या चीज बना डाली। Public speaking में ना एक बात ध्यान से समझ लीजिएगा, जब हम एज ए टीचर बच्चों को पढ़ाते हैं तो हम उनको कंट्रोल कर सकते हैं, उनको कन्विंस कर सकते हैं, उनको दबा सकते हैं, उनको प्रेशराइज कर सकते हैं, अपनी बात सुनने पर मजबूर कर सकते हैं। लेकिन जब हम अडल्ट्स के साथ होते हैं ना, तो वहां पर उनको अपने साथ बांधे रखना, रोके रखना बहुत टिपिकल टास्क हो जाता है। इसीलिए आप एक्टिविटीज के माध्यम से उनको इन्वॉल्व एंड एंगेज करके उनके अटेंशन को ग्रैब कर सकते हैं। और उसका तरीका क्या है, कुछ ऐसी एक्टिविटीज करें जिससे वो आपके साथ इन्वॉल्व हो जाएं। मैं अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में बहुत सारी ऐसी एक्टिविटी करता हूं जिसमें लोग उस एक्टिविटी के माध्यम से मेरे साथ एंगेज हो जाते हैं और मेरी बात को मैं वैसे समझा पाता हूं जैसे समझाना चाहता हूं। एज अ स्पीकर आप एक बात को हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप किसी फेमस पर्सनैलिटी का कोई भी कोट यूज करते हैं तो वहां पर उस कोट को यूज करते समय आप उन्हें क्रेडिट जरूर दें, क्योंकि बहुत सारी ऑडियंस ये जानती है कि कौन सी बात किसने कही है। दूसरे की कही गई बात का क्रेडिट कभी लेने का प्रयास ना करें। जैसे धीरूभाई अंबानी ने कहा, idea is no one's monopoly. And the next and most important thing, जब भी आपका कोई प्रोग्राम, वर्कशॉप या स्पीच हो तो आप अपनी प्रिपरेशन जरूर करें। कभी भी ये ना सोचें कि मुझे बोलते हुए पाँच साल, आठ साल, दस साल, बीस साल, पच्चीस साल का एक्सपीरियंस हो गया। जितने भी अनुभवी स्पीकर्स हैं वो हमेशा अपने प्रोग्राम से पहले अपनी तैयारी करते हैं। वो तैयारी कंटेंट को लेकर हो सकती है, वो तैयारी प्रेजेंटेशंस को लेकर हो सकती है और वो अलग-अलग तरीके से हो सकती है। इसीलिए अपने कंटेंट को हमेशा अपने प्रोग्राम के हिसाब से तैयार करें। Public speaking skills में आपने इन सारी चीज़ों को तो सीख लिया, समझ लिया, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ जो सीखना ज़रूरी है वो है कि आपकी ऑडियंस कौन है, मतलब किस तरह की ऑडियंस को आप एड्रेस करने जा रहे हैं। मतलब आपकी ऑडियंस की एज क्या है, उनका जेंडर क्या है, उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, उनका बैकग्राउंड क्या है, वो किस तरह के प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं, उनका जो लेवल ऑफ कम्युनिकेशन स्किल है वो किस तरह का है। और ये एक अच्छे स्पीकर को पहले से पता होता है कि वो किस तरह के लोगों के ग्रुप के सामने बात करने जा रहे हैं, किस टॉपिक और किस सब्जेक्ट को लेकर बात करने जा रहे हैं, ये भी तैयारी करना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, public speaking skills पर मैं आपको बहुत सारी वीडियोस देने वाला हूं, लेकिन मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि जब आप public speaking skills के लिए अपने आप को तैयार करते हैं तो क्या-क्या प्रॉब्लम आप फेस करते हैं। मैं उन्हीं प्रॉब्लम्स को अपनी अगली वीडियो में इन्वॉल्व करूंगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको यह भी सिखाऊंगा कि आप ऑडियंस के साइज के हिसाब से कैसे अपना प्रोग्राम तैयार करें, आप वर्चुअल मीटिंग किस तरह से करें, आप ऑनलाइन वेबिनार सेमिनार किस तरह से करें और जब आप पब्लिक गैदरिंग पर काम करें तो किस तरह से अपनी तैयारी करें। प्रोग्राम से पहले की तैयारी क्या होगी, प्रोग्राम के बाद की तैयारी क्या होगी, प्रोग्राम में किस तरह के कंटेंट को तैयार करना है ताकि ऑडियंस शुरू से लेकर लास्ट तक प्रोग्राम में आपके साथ एंगेज रहे। क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि प्रोग्राम की ओपनिंग तो बहुत धमाकेदार है, लेकिन बीच में आते आते स्टोरी स्लो हो जाती है। जैसी ही स्टोरी स्लो होती है तो लोग उठकर जाने लगते हैं या अपने मोबाइल में कुछ गेम खेलने लगते हैं, सोशल मीडिया चलाने लगते हैं या एक दूसरे से बात करने लगते हैं। अगर आपके प्रोग्राम में लोग उठकर जाने लगें, अगर आपके प्रोग्राम में लोग आपस में बातचीत करने लगें या सोशल मीडिया में एंगेज हो जाएं या उनका ध्यान कहीं और चला जाए, तो समझ लीजिए आपकी public speaking स्किल ऐसी नहीं है कि वो हर व्यक्ति को बांध के रख सकती है। नेक्स्ट वीडियो में हम इन्हीं टॉपिक्स पर बात करेंगे, इसीलिए मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बता दें कि क्या आप क्या क्या चीज़ें आप सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। तो मिलते हैं public speaking skills की नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।